नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप सभी को अपने इस वीडियो में इन करंज के फलों के बारे में बताने वाला हूँ और इसके औषधि गुणों के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, ये जो आप फल देख रहे हैं ये करंज के फल हैं। इसका <clears throat> जो ये पेड़ है इसको कट करंज, करंज या फिर गागुन पुंग के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, ये इसके पत्ते और इसके फल आप देख रहे हैं, ये बहुत अच्छी औषधि है। तो इसके जो है मैं औषधि गुणों के बारे में आपको बताऊंगा। दोस्तों, ये जो करंज के आप फल देख रहे हैं ये इसके फल हैं और इसके अंदर बीज निकलता है जिसका प्रयोग औषधि कर्म में किया जाता है। इसकी छाल का, पत्तियों के या फिर इसके बीजों का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, लता करंज अनेक बीमारियों की बहुत अच्छी औषधि है। इसके प्रयोग से मधुमेह, बुखार जो और वीर स्तंभ, पथरी, बवासीर, भगन्दर, गंजापन, मिर्गी रोग, कुकर खांसी और त्वचा रोग जैसे रोग खत्म होते हैं। दोस्तों, ये जो लता करंज है इसको आप मधुमेह में कैसे प्रयोग करेंगे वो ध्यान से सुनिएगा। मधुमेह और बहुमूत्र में आप लता करंज के फूलों को, इसमें जो फूल निकले, फूलों का काढ़ा बनाकर अगर नियमित रूप से सेवन करते हैं तो मधुमेह के रोगी में बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। या फिर इसके बीजों का चूर्ण भी हल्का हल्का आप सेवन कर सकते हैं। जिनको बुखार की समस्या बारहमास बनी रहती है वे लता करंज के फलों को ले लीजिए और इसकी मैगी को ले करके जल में पीसकर नाभि पर टपकाने या लेप करने से कफ वाला बुखार छूट जाता है। आप इसकी छाल का अगर काली मिर्च के साथ पीस करके हल्का सेवन करते हैं तो बुखार उतर जाता है। दोस्तों, जिनको स्टेमिना बढ़ाना हो तो वे लता करंज के पत्तों के रस को हथेली और तलुओं पर मलते हैं तो स्टेमिना बढ़ता है। हमारे जो पुरुष अगर कमज़ोर हैं तो वे स्टेमिना बढ़ाने के लिए इसका प्रयोग ज़रूर करें। दोस्तों, मुंह में चबाने से भी स्टेमिना बढ़ता है। पथरी रोग में लता करंज का बहुत अच्छा प्रयोग है। जिनको पथरी हो गई है वे करंज के बीजों की मैगी को एक ग्राम चूर्ण ले लें और तीन ग्राम शहद मिला लें। पहले दिन चटावें, फिर रोज़ाना एक ग्राम बढ़ाते हुए ग्यारह दिन तक के बाद एक ग्राम चटाते हुए तीन ग्राम पर ले आने से पथरी कटकर गिर जाती है। दोस्तों, बवासीर में लता करंज के बहुत अच्छा फ़ायदा है। अगर विशेषकर मलावरोध जब हो, जब आप लता करंज के एक या तीन ग्राम पत्तों को घी और तिल में भूनकर सत्तू के साथ मिलाकर सेवन करें तो बवासीर में बहुत ज़्यादा लाभ होता है। दोस्तों, भगन्दर में लता करंज का आप जो है हल्का चूर्ण बना करके सेवन करें तो बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। गंजापन में भी ये बहुत ज़्यादा लाभकारी, बहुत ज़्यादा गुणकारी है। धन्यवाद।